आज की डेट में हम डॉक्यूमेंट्स पे भरोसा नहीं कर सकते हैं तो हमें थोड़ा दिमाग लगाना पड़ेगा हमें थोड़े एनलिटिकल प्रोसीजर करने पड़ेंगे तब जाके हमारे सामने वह इनकंसिस्टेंसी आएंगी वह इशू आएंगे जो कहीना कही रूटीन चेकिंग और टेस्ट अफ डिटेल से नहीं आते हैं तो यहीं पॉइंट ध्यान रखना है रूटीन चेक्स डोंट डिस्क्लोस अल्ड़े मिस्टेक्स अल्ड़े मैनुपिलेशन जो मैनेजमेंट करता है तो आपको कुछ एनलिटिकल प्रोसीजर के ग्जामपल दे रहा है कंपैरिजन एनलिसेज रेशो अनलिसेज रीजनेबल नाम है एनलिटिकल तो आप एनलाइज करोगे एनलाइज क्या करेंगे प्लॉजिबल यानि लॉजिकल रिलेशनशिप बिट्वीन बोथ फाइनेशल एंड नॉन फाइनेशल डेटा तो मुझे बताओ हमने जो अपना एक्जामपल लिया वेजिस टू दे वरकर ठीक है यह इसको आपने कैसे evaluate किया by analyzing the plausible relationship between the wages per worker that is the financial information and the number of workers which is a non-financial information तो definition का कोई रटा लगाने की ज़रुवत ही नहीं है just logical format में ध्यान रखोगे तो अपने आप याद रहेगी ठीक है सर अब इसके बाद एक बाद बताओ जो मैंने workers की wages expect करी और जो actual wages थी इनके बीच में अगर significant difference है अब यह significant किया this is not defined but let's say there is a significant difference तो क्या आप उसको investigate करोगे हाँ सर इट अलसो इंक्लूड्स इंकंसिस्टेंसी दोनो एक जैसे वर्ट है and significant differences between the calculated and the actual amount ठीक है ठीक है सर अब आते है मेरा favorite सवाल what is included in analytical procedure तो आप बोलो तीन चीज़ें इंक्लूडड़ें क्या इंक्लूड़ें तो data का comparison एक यह कहता है consideration of relationships की data के बीच में relationships हो गए है and last में कहता है any other analytical procedure तो any other गया भाड़ में दो पे focus करते है comparison और relationships between data comparison किसके साथ होता है तुम बताओ तुम्हारे marks का comparison किसके साथ होता है सर हमारे पिछली बार किते नमबर आयते है उससे तो उसको बोलते है prior period comparison दूसरा ह पापा और टीचर्स की expectation है उससे तो उसको बोल दो expectation budget इस सबसे comparison होता है and last में आप बोल सकते हो सर क्या हमारा comparison होता है हमारे दोस्तों से कि तुम्हारे दोस्त के कित्ते है और तुम्हारे क्या है तो industry peers से भी comparison होता है तो see these are the three types of comparison of data आप किसी भी entity के financials को compare कर सकते हो prior periods से with the budgets expectation एक ही जैसे words है and third point is industry में क्या peers है तो suppose भारती एटल और जियो इन दोनों के data का comparison हो सकता है पिर अगला point होता है consideration of relationship तो यह तो बड़ा easy था financial की financial के साथ relationship जिसको प्यार से बोलते है ratio analysis and दूसा relationship क्या हो सकते है financial की non financial data जो मैंने आपको बताया workers की जो होती है कि number of workers into wages per worker इन रहता है what are the major types of analytical procedure वो पूचे what is included in analytical procedure या पूचे what are the major types smile देना बोलना एक ही बात है जब types की बात होगी तो आपके वही 3 point है तीसरे point में से 3 point और निकलेंगे मतलब prior period information वही रहेगी industry information वही रहेगी but जो expectation है उसके 3 point निकलेंगे sir expectation के 3 point क्या निकलेंगे एक तो client के expected result एक auditor क expected result और कुछ expected information using the non-financial information ठीक है sir अब auditor का objective क्या है मैंने का 2 objective है analytical procedure तीन phases में होते है एक तो as a risk assessment procedure एक as a substantive analytical procedure और ही होते है end of the audit में ठीक है ये तीन तरह के मैंने आपको बताया थे पहला वाला जो होता है risk assessment procedure that we have already covered in chapter 4 उसको छोड़ दो इस ऐसे में दो objective क्या है एक तो हमको चा procedure sufficient and appropriate नहीं मिल सकता मैंने का नहीं sufficient and appropriate के लिए test of details भी add करना पड़ता है तो word used is relevant and reliable audit evidence दूसरा मैंने आपको बताया था हर audit के end में क्या बनता है OAR OAR मतलब overall analytical review जिसमें आप इस साल की figures को पिछले साल से compare करते हो variances निकालते हो उनकी percentage निकालते हो और उसका reason बताते हो या describe कर तो कैसे as the auditor आपने उस पर comfort पाया तो आप at the end of the audit during the conclusion stage you do the analytical procedure ताकि आप यह देखो आपकी जो understanding entity और financial statement को लेके वो ठीक है या नहीं ठीक है सर अब आते है सर purpose of analytical procedure one of our favorite topics हमारा purpose क्या है relevant or reliable audit evidence मिले ठीक है सर तो हम इसमें क्या करेंगे न इसमें आई से कुछ बढ़िया यह रहा यह कहता है audit शुरू होते ही auditor ने इस साल के P&L account के items को पिछले साल से compare करना शुरू किया तो बता वो क्या achieve करना चाहरा है मैंने का कुछ नहीं बस वो देख रहा है क्या increase है क्या decrease है और उसके पीछे क्या reason है तो if the balances in the P&L are compared with the previous period हम यह देखना चाहते है what are the reason for increase or decrease in the profits of the year दूसरा मैंने आपको क्या बताया था ratio वाला कि हम इस बार के जो खडचे है उनका ratio निकालेंगे to the sales और उसको पिछले साल से compare करेंगे इस साल का ratio यह है पिछले साल का ratio यह है again उनको compare जब हम करेंगे तो हमको पता चलेगा जो खडचा है वो कितना increase or decrease हुआ है in relation to the sales of the entity very good जब आप यह दोनों चीज़े compare करोगे और आपको significant differences मिल रहे हैं क्या मिल रहे हैं differences which are material तो जब भी ऐसे differences मिलेंगे हम उसका reason देखेंगे और हो सकता है उस reason से हमें पता चले क्या management ने कुछ manipulation तो नहीं कर रखी तो इन तीनों points को connect करके चलना पहले reason मिलेंगे which are material फिर ह manipulation है की नहीं और अगर manipulation है and आपको लगता है there is a unusual tomato sir unusual tomato का क्या मतलब था unusual transactions unusual amount unusual trends unusual ratios तो फिर as a auditor आपने उसकी implication देखने generally it is a indicator of fraud ठीक है ठीक है sir तो last का जो point है यह तो आपका conclusion है बस आपने पहले दो point compare करने है sir क्या इस साल की figures को पिछले साल से compare करो तुस्स आपको increase or decrease in profits के reason पता चल जाएंगे दूसरा जो expenses के ratios to sales है उनको पिछले साल से compare करो उससे आपको increase or decrease पता चल जाएगा in the expenses in relation to sales इस ते आपको अगर लगते है कोई material difference है उसका reason पूछ हो और उस reason को फिर आप analyze करके क्या पता लगा पाऊगे क्या management ने manipulation करी है फिर unusual tomato वाली line ठीक है sir अब आत इसी चीज़ को verify कर सकते है बिना उसको check करे मतलब independently verify कर ले बिना check करे मैंने का हाँ example से बताओ sir आपने बताया था कि जो हम goods import करते है उस पे हम generally custom duty पे करते है which is a add valorum duty add valorum मतलब value पे percentage duty लगती है तो अगर वो duty constant है uniform duty है तो आप duty paid से cost of imports निकाल सकते हो मैंने का very good तो ये तो purchase side हो गई क्या sales side भी check हो सकती है goods is sold अगर आपको निकालने है example के तोर पे sugar एक बच्चे ने लिख दिया तो हो सकता examiner को पसंद ना है तो अगर आपको quantity of sugar निकालनी है तो यह हम कैसे निकाल सकते है with the GST paid तो GST या exercise duty के साबसे आप निकाल सकते हो ठीक है sir एक point तो समझ गए अब मैंने का जो sales की बात है उसी से related next point है क्या आप sales पे commission देते हो हाँ क्या आप profit पे भी commission देते हो हाँ तो जो profit की commission और sales की commission उसको आप कैसे check कर सकते हो profit की commission को profit से sales की commission को sales से खतम खान नहीं अब इसके बाद वापे same line आ जाएगी वही इससे आप identify कर सकते हो existence of unusual टमाटर जहां भी unusual टमाटर मिलता है तो उससे क्या होता है this is a indicator of a risk of material statement due to fraud जहां पे भी ऐसी unusual of analytical procedure सुबह 6 बजे सुबह 8 बजे दुपहर के 12 बजे या रात के 10 बजे मैंने का फाल तू बाते मत करो तीन stages में analytical procedure होते है पहली stage जो essay 315 cover करता है बाकी दो stages जो essay 520 के अंडर आती है पहली stage जो थी planning the analytical procedure इसमें आप क्या करोगे मैंने का risk assessment procedure करते है यानि आप चीजों की understanding ले जब आपने understand करके risk निकाली क्यों निकाली so that you can plan your further audit procedure further audit मतलब 330 कर सकते हो यही बोलता है it helps in determining the NTE of further audit procedure आखरी में relationship किसकी देखते है financial non-financial data उसके example दे रखे है clear है clear answer then comes the testing phase that we covered just after the break उसके बाद आता है completion phase यह वाले तीन points बस आप read करके चलना कुछ करने की ज़रुवत नहीं है अब आजो सारे के सारे बच्चे मेरे साथ let's understand what is the testing phase what is the substantive analytical procedure इसमें हमने किसका example लिया yo-yo hotels let's say entity yo-yo hotels मैं उसका amount of revenue चेक करना चाता हूँ कैसे चेक कर तो मैंने client से data लिया मैंने का client मुझे data बताओ किते rooms है कहते है hundred rooms है एक room का भाड़ा किता है कहते है thousand rupees per day मैंने का साल में किते दिन तुमारा hotel खुलता है कहते है 200 दिन खुलता है और 80% occupancy यह सारा data मैंने इससे ले लिया 80% occupancy मतलब vacancy will be 20% basic thing अब मैंने इससे क्या किया मैंने expected rental revenue निकाला expected rental revenue किता निकल क्या है सबने calculate करके बोला 1.6 करोड मैंने का मुझे exact 1.6 करोड नीची है अगर आपके financial statement में जो actual amount है वो 10% उपर नीचे है तो भी मुझे चल जाएगा यह मैंने 10% कैसे निकाला based on my materiality levels based on my risk of material statement जो भी fancy fancy words होते हैं उन सबको ध्यान में रखे ठीक है सर तो अगर actual 1.76 करोड या 1.44 करोड के बीच में है चल जाएगा but what if the actual revenue is 2 करोड क्या यह मेरे acceptable difference से ज्यादा हो गया हाँ तो फिर मुझे इसको investigate करना पड़ेगा this is called what substantive analytical procedure यानि आपने client से data लिया उसके basis प पोड़ा बहुत difference उपर लीचे चल जाएगा without any investigation but अगर यह difference ज्याद है तो फिर मैं इस चीज को check करूँगा कि reason क्या है क्यों इतना ज्याद है और उस reason को लेके मैं management से evidence वगर इखटा करूँगा so what is the four step process tell me this thing क्योंकि यह ICI पूछना चाहेगा तर ICI के हिसाब से four step process इसमें 2 factors डालते हो risk of material statement plus क्या उसी चीज के लिए test of details करोगी कि नहीं इसको हमने expand किया था next topic में suitability के से ऐसे rhyming rhyming कौन सा word है reliability यानि जिस data के basis पे मैंने expectation निकाली यह वाला data क्या यह data reliable होना चाहिए हां sir तो हमको देखने है reliability of data जिस पे आप expected value निकाल रहो यह 4 factors किस पर depend कर यह data की reliability depend करती है 4 factors पे सबसे पहले source of data यह data कहां से आये internal to the entity और external to the entity internal data reliable कब होता है जब उसके उपर internal controls proper होते है अगला point भूल गया sir नहीं याद है जब मैं बात कर रहा हूं controls की तो अगला point तुमको याद क्या आएगा com, comparability of data यानि अगर एक hotel का data comparable है to the दूसरे hotel का data और तो उनों एकदम similar line में चल रहे है तो उसकी reliability बढ़ जाती है last point क्या था reliability का छोटा भाई relevance तो rel करके याद रखना relevance of the data again these things are covered in detail in the next topic चलो sir अब इसके बाद आती है उस data पे हमने क्या निकाली expectation हमने कहीं expected value निकाली अब वो expected value इत्ती precise होनी चीए कि आप उससे misstatement identify कर पाओ और वो misstatement पर चेक कर लेना material तो नहीं है last में मैंने क्या बोला था 10% उपर नीचे चल जाएगा यानि amount of difference which is acceptable without any further investigation so these are the four points that we covered today मजा आ गया sir so सबसे पहले suitability of the analytical procedure then the reliability of data data से क्या रिकाली expectation 10% उपर नीचे चल जाएगा मतलब amount of difference that is acceptable without any further investigation then हमने क्या किया सर बड़ा ही काम किया suitability को खोल के रख दिया क्या बात है sir कोई analytical procedure suitable कब होता है अगर थोड़ी मोड़ी transactions होगी थोड़ी छोड़ी transaction होगी तो उसकी details ही check कर लेंगे documents ही check कर लेंगे इनकी जरूरत तब पढ़ती है जब फिर सारी transaction होती है plus these can be predictable over a period of time for example जो हमने rent ली rent में predictable चीज़े थी कि भाई soy room है 200 दिनी काम करते है 80% occupancy रहती है सब चीज़े predictable है तो large volumes of transaction which are predictable over a period of time अब predictable कब है क्यूंकि there is a relationship between the financial and non-financial data अच्छे relationship के बारे में generally किसको सबसे पहले पता होता है tabs को tabs का मतलब है planned analytical procedure जब भी आप करोगे आपके expectation there is a relationship between the data which exists and continue and last point क्या था इसका auditor analytical procedure वही करेगा जो उसको लगता है effective है अब second point one of our favorite points predictable से हमने निकाला predictive unsophisticated predictive model भी use कर सकते है example अगर मुझे किसी worker की wages calculate करनी है तो number of workers into the wage per worker उससे आ जाता है ये example भी हो गया third point is different different का मतलब क्यादा different types of analytical procedures provide different levels of assurance दो example बताओ एक में high assurance एक में low assurance high assurance वाला rental वाला था जो हमने hotel वाला cover किया low assurance वाला कौन सा है सर gross margin से revenue पर comfort लेना is not easy gross margin से revenue पर comfort लेना is not easy वाय क्योंकि जब आप gross margin बोलते हो मेरा 20% बड़ा ऐसा भी तो सकते cost कम होई हो direct cost कम होई हो हाँ सर तो gross profit margin से revenue पर comfort लेना is providing lesser level of assurance fourth point क्या था एक different profession बताओ जो आजकल उचाहिया चूरा है सर लाला ली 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 ला हाँ कौन सा होता है influencer वाला influencer वाले में आपने यादार रखना था suitability is influenced by two things assertion and the romam assertion वाली बात हम next point में करते है रोमम वाला point क्या था sales के controls बड़े खराब है तो इसका control risk बढ़ गया risk of material statement बढ़ गया तो जब आप debtors की testing करोगे तो आपको test of details करना पड़ेगा एकदम logical common sense वाली बात है फिफ्थ पॉइंट क्या था nature of assertion यानि जिस assertion के लिए आप test of details कर रहे हो तो उसके साथ analytical procedure भी कर सकते हो these are considered suitable when test of details are performed on same assertion तो valuation की जो assertion है उस पर आप दोनों चीज़े कर सकते हो यानि test of details में आपने subsequent bank statements चेक कर लिए debtors के rights तो उससे पता चल गया debtors ठीक से valued है की नहीं and दूसरी चीज़ उनकी provision को check करने के लिए aging analysis कर सकते हो which is a analytical procedure clear है clear है sir यहां हमने एक summary बनाई थी इस summary को इवार आप go through करते हो तो आपको पूरा पूरा flow recall हो जाता डिसकस किया था वो हो था suitability of analytical procedure एकदम detail में cover किया अब बात करेंगे reliability of data जिस data के थूँ आपको expected value निकालनी है यह data reliable है कि नहीं कि यह split depend करेगा तो मैंने कहा सबसे बहले depend करेगा data आया कहां से what is the source of information generally ऐसा कहा जाता है जो external source that is more reliable internal वाला बक्वास होता है so it will be more reliable if obtained from independent sources outside the entity sir internal वाला reliable कब होगा जब उसके internal controls अच्छे होंगे so second point is controls over preparation controls over the preparation of information to ensure it's kai kai का क्या मतलब होता है completeness accuracy and integrity of information इसका example दो मैंने का simple सी बात है information का example है budgets जो entity budgets बनाती है information को compare करने के लिए उसके regarding internal controls हम देखेंगे ठीक है sir अब third point भूल गए तो मैंने का कौन का अगला point क्या था com का मतलब था कौन का com यानि comparability of information जिस information से आप compare कर रहे हो उसको भी ध्यान में रखके चलना है यानि अगर generally information को compare करने के लिए industrial data available है so if the industrial data is available for comparison then it is considered to be more reliable and last point आ जाता है भूलने वाला तो मैंने का ये था आप check क्या कर रहे हो reliability तो reliability का छोटा भाई ये relevance relevance of information जो information से आप comparison कर रहे हो क्या वो relevant है तो इसका example था budgets जिस budget से आप compare कर रहे हो दो तरीके के budget हो सकते हैं एक हो सकते realistic एक हो सकते unrealistic realistic वालों को बोलते expected results क्या आपको लगता है कि हाँ entity इतना तो perform करी लेगी एक होते goals to be achieved अगर goals to be achieved है these are aspirational so if it is a expected result is a realistic budget then it is considered to be more reliable ये चार पॉइंट हो जाते है फटा फट एक बार revise कर लेते हैं reliability किस पर depend करती है source of information external sources है more reliable internal तब reliable होते है जब controls होते है control से आया comparability comparability के बाद last point है इसका छोटा भाई यानि relevance of the information जिसमें आप बोलो के budgets जो है क्या ये results to be expected है या goals to be achieved अब इसके बाद हमने एक topic discuss किया sir क्या जो आपके पास information है इससे हमको क्या develop करनी है expected value और expected value को financial statement से compare करते हैं तो जो आप expectation निकालो वो sufficiently precise होनी चीए to identify a material misstatement इसमें हमने आपको बोला कि just flow में चलना क्योंकि आई से हो सकते हैं इसमें 3 marker question पूछे तो सबसे पहले एक बाद बताओ expectation develop करने के लिए क्या चीए information both financial as well as non-financial availability of information financial as well as non-financial दोनों के example दे दो financial में budget तो उसमें rupees का sign आता है और non-financial information यानि volume of goods sold quantity है तो वो non-financial हो गई अब जो information है उसको तोड़ो तोड़ो मतलब degree to which the information can be disaggregated तो हमने इसमें example लिया था कि suppose मुझे airtel के revenue पे analytical लगाने है तो airtel का जब revenue है इसको मैं किस से compare करू पूरे reliance limited के revenue से जिसमें petrol भी आ जाता है retail भी आ जाता है geo भी आ जाता है सब आ जाता है ठीक है या मैं सिरफ geo private limited से करू which is a component of reliance limited सरसिर्फ component से करू तो आपने ही देखना है analytical procedures are more applicable better suitable जब आप apply कर रहे हो entity as a whole या फिर आप component पे कर रहे हो यह चीज आपको ध्यान में रखके चलनी है अब जब this aggregated हो गए तो अब आप देखो कितनी precisely आप expected value को calculate कर सकते हो precisely की जगा word used है accuracy accuracy with which the expected values can be predicted तो sir accuracy with which the expected value can be predicted बड़ा ही प्यारा example था आपसे मैंने एक simple सवाल पूछा company के gross profit margin को predict करना accurately असान रहेगा या one time research and development expenditure तो आपने कहा था यह जो optional expenditure होते है research and development advertising cost इनको predict करना उतना असान नहीं है जितना GP margin को करना है तो यह तीन points को बस आपने इसी flow में याद रखना है सर क्या availability of information, financial, non-financial example आगया budgets, volume of goods उसके बाद information को तोड़ो यानि degree to which it can be disaggregated disaggregated में आपने देखना जिस information को आप analyze कर रहे हो वो पूरी entity किये या उसके component किये and last में accuracy with which you can predict the results इसमें आपका आएगा GP margin और come on optional expenditures like R&D और advertisement ठीक है, ठीक है सर फिर मैंने आपको इप्यारा से topic पढ़ाया क्या इधर आओ हमने सीखा कि सर आपने बोला था कि जो आपकी expected rent आई है, उसका 10% उपर, 10% लीचे चल जाएगा तो एक auditor क्या 2-3 बातों को ध्यान में रखता है इस चीज को निकालने के लिए कि कि कितना difference चल जाएगा, difference चल जाएगा मतलब amount of difference which is acceptable without any investigation तो वो basic चीजों को ध्यान रखता है materiality क्या है, उसको कितनी level of assurance चाहिए, अगर assurance ज्यादा चाहिए तो ज्यादा difference acceptable नहीं रहेगा वो चाहेगा कि जो उसके expected value है वैसे ही actual amount निकल क्या है plus risk of material misstatement ध्यान रखेगा तो ये पूरे topic को बस आपने read करके चलना है nothing else to be done now comes the question, sir एक बाब बताओ हमारा expected rental revenue था 1.6 CR, जो difference acceptable है without investigation है वो है 10% उपर 10% नीचे मतलब 16 lakh का difference चल जाएगा जो actual rental revenue है वो है 2 करोड रुपे, ओहो हो क्या कर दिया sir, 2 करोड रुपे तो बताओ 2 करोड के actual और expected में difference कितना है sir 40 lakh, क्या 40 lakh का difference चल जाएगा, मैंने का नहीं investigate करना पड़ेगा, investigate का क्या मतलब है, आप management के पास जाओ उनसे inquire करो, what is the reason for this difference, प्रस वो जो भी reason दे, सुनके मत आ जाना, उस reason को लेके evidence ले लेना, अब ऐसा हो सकता है, reason दे लेना, तो जब आपके पास evidence ही नहीं है, आपने वो audit procedure ही नहीं किया, तो आप alternate procedure करोगे, ठीक है sir, या फिर वो reason plus evidence है, वो काफी नहीं है, तो जब भी काफी नहीं होता, छोले चावल में छोले कम पड़ जाए, तो हम additional छोले लेते हैं, यानि हम क्या करेंगे, additional procedure, तो ICA ने कहा कहा, उसने दोनों चीज़ों को consider कर लिया, कहते हैं, या तो explanation नहीं मिली, या जो मिला वो काफी नहीं है, तो इन्होंने कहा, alternate और additional को साथ में मिला दो, और सीधा बोलो other audit procedure, so you can perform other audit procedures, in case आपको explanation नहीं मिलती, या explanation प्लस उसका जो evidence है, वो काफी नहीं है, then इसके बाद हमने एक छोटा सा topic discuss किया, इसमें कुछ भी नहीं है, at the end of audit, आप overall conclusion बनाते वक्त, कहीं ना कहीं analytical procedures को use कर सकते हैं, जो आपने बाकी procedures करें, जो analytical procedures use करें, इन दोनों को मिला के आपको reasonable conclusion मिल जाएगा, और हो सकता है, कुछ unidentified risk of material misstatement मिले, तो अगर कोई unidentified risk मिलती है, तो आप अपनी risk assessment change करोगे, जैसी risk assessment change करी, तो further audit procedures में भी changes आ जाएंगे, that is a very common sense वाली thing, अब इसके बाद हमने छोटे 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 दो topics discuss करें थे, प्रेम पूरवक तरीके से, सर कौन कौन से topic थे, एक तो factor वाला, ये वाला topic तो वड़ा नौटी topic था, तर factors which can affect कि आपको substantive analytical procedure करने चाहिए की नहीं, तो मैंने का सबसे पहले करने के लिए चाहिए data, data कौन सा financial, non-financial और वो reliable होना चाहिए, relevant होना चाहिए, so relevant and reliable financial, non-financial data, इसके बाद हमने अगला point क्या discuss किया था सर, disaggregation, disaggregation का क्या मतलब है, जितना ज्यादा data हमको divided मिलेगा, उतना useful हमारे लिए रहेगा, फिर आता है account type, balance sheet item और P&L item, यही दो तरक के item होते हैं, किसके लिए ज्यादा better रहता है analytical procedure, सब P&L item, जो आपके transactionary items होते हैं, income statement accounts, these are more predictable because these are the transaction over a period of time और जो balance sheet items होते हैं, वो तो outcome होते हैं, these are a point in time, these are the outcome of the P&L items, तो यह आपके इतने predictable नहीं रहते हैं, फिर आता है source, source में हमारा trigger point क्या था, management की judgment, management की judgment लगते हैं, non routine transaction पे, judgmental matters पे, non routine transaction पे, estimation वाली चीज़ों पे, तो जहां non routine और estimation वाली चीज़ें, वहां analytical procedure होते हैं, applicable नहीं है, बट जो routine nature वाले items हैं, जो routine nature वाली transactions हैं, जहां management की judgment नहीं लगती, वहां analytical procedures आप use कर सकते हो, ठीक है sir, courts का मतलब था class of transaction, फिर आता है predictability, यहां predictability क्या था, predictable relationships, दो चीजों में क्या कोई predictable relationship है, example, sales और cost of sale, अगर sales बढ़ रही है, तो cost of sale भी बढ़ेगी, debtors और cash recovery, जितनी ज़्यादा cash की recovery होगी, उतने debtors कम होगे, तो आपने यही ध्यान रखना है, sap are more appropriate जब account balance और relationships are predictable, जहां पे भी predictable relationships मिलेगी, वहां analytical procedures become more applicable, then we discuss two more topics, assertion और risk of material misstatement, assertion का क्या मतलब था, मैंने का देखो, simple सी बात है, analytical procedures अच्छे हैं, बट सारी assertions के लिए नहीं, for example, यह building मेरी है, यह तुम कैसे check करोगे, तर हम check करेंगे building entity की है या नहीं, उसकी title deed से, तो title deed जैसी तुमने मांग ली, यह तो test of details हो गया, मतलब rights and obligations वाली जो assertion है, उसमें analytical procedure टाइटाइ फूस हो जाते हैं, बट बाकी जो assertions हैं, जैसे कि आपकी हो गई completeness, valuation, इनके लिए आप analytical procedures यूज कर सकते हो, तो याद रखना, तीन assertions, इसमें E को भूल जाना, E वाली की बात करते ही नहीं, RCV, rights and obligations, completeness और valuation, completeness और valuation के लिए फिर भी analytics काम आ सकते हैं, but when it comes to rights and obligation, analytical procedures are टाइटाइ, फिश, then comes inherent risk, जहां पे भी risk ज्यादा है, वहां आप उपर उपर से analysis नहीं कर सकते, जहां पे भी risk of material statement ज्यादा है, या significant risk ज्यादा है, you have to perform test of details, analytical procedures alone are not sufficient, अब इसके बाद हमने बात करी तकनीक की, पड़ाफट सारे बच्चे, पानी के दो घूट लगाओ, और chat box में लिखो, ready come on everyone cheers, यह जो side agreement वाले example है, this we already covered with chapter number 4, जब भी management main agreement के साथ side agreement मनाके हेरा फेरी करने की कोशिश करता है, या revenue recognition में changes करने की कोशिश करता है, तो again, क्योंकि controls weak है, control risk ज्याद है risk of material में statement ज्याद है, तो test of details करना पड़ेगा, अब देखो क्या कहता है, techniques बढ़ी simple और प्यारी techniques है, cute cute सी techniques है, इस साल के data को पिछले साल से compare किया, तो इसको क्या बोलते है trend analysis, हमने example लिया था विराट कोली का, विराट कोली का trend है, जब भी Pakistan के against match होगा तो वो century score करेगा, तो it is a trend which is based on the past data, तो जब भी current data को compare करते with the past data, past period data, और the data based on two or more periods, तो prior periods उसको कहते है, trend analysis, अब दो चीज़े हो सकते हैं, सर क्या, या तो data in line move कर रहे है, या there are fluctuation, in line move कर रहे है, very good, अगर there are fluctuation, तो आपको उसको reasons को investigate करना पड़ेगा, example लिया था salary का, salary generally सालो साल, हलकी हलकी बढ़नी चीए, बट अगर आपको लगता है हलकी हलकी बढ़ने के साथ, अचाने पड़ गई, तो हो सकता है, यहाँ पर कुछ fictitious employees डाले हो, उन fictitious employees को कोई fraudland वगरा हरकते चल रही हो, तो वो दिक्कत हो सकता है, चेक करके चलना, फिर आता है ratio analysis, financial management, तो ratio analysis में क्या होता है, सर, it is applicable to both balance sheet, as well as P&L item, balance sheet मतलब asset or liability, P&L मतलब आपके revenue or expenses, इसी के उपर हमने correct incorrect भी क्या था, quotient bank से, अब इसमें सर, यह क्या कहता है, simple सी बात है, individual balance sheet item को predict करना tough हो सकता है, but ratios can be easy to predict, ratios में हमने बोला, debtor turnover ratio, और ratios को आप period over a period of time भी compare कर सकते हो, तो points को बस read करना है, commonly used ratios क्या है, profitability ratios, current asset to turnover ratios, और pro-lay-ly, जल्दी से बोलो 3 points, कौनसे ratios जनरली चलता है, profitability, current asset to turnover ratio, और pro-lay-ly, तर यह 3 points क्या थे, profitability में net profit ratio, और loss to sales ratio, अगला gross profit ratio, current asset to turnover में आता है, debtor turnover, inventory to turnover, and last में आता है, pro-lay-ly, मतलब profitability, leverage वाले ratios, जो आपके operating leverage होती है, financial leverage होती है, combined leverage होती है, and leak का मतलब था, liquidity ratio, जिसमें आते हैं, आपके solvency ratio, short term solvency ratio, जिसमें आप बोलते हो, current asset ratio, quick ratio, ठीक है, ठीक है sir, फिर हमने कि GP वाले example, डिसकस किया था, जिससे हमारा, एक और correct incorrect solve हो गया था, GP वाले example में, मैंने आपको बोला, अगर entity, fictitious sales record करती है, तो क्या GP ratio कम होगा, sir क्या बोल रहे हो, क्या GP ratio बढ़ेगा, या कम होगा, मैंने का simple सी बात है, देख लेते हैं, GP पहले था 20, sales थी 100, अगर मैंने fictitious sales add करी, तो cost पे तो कोई impact ही नहीं आएगा, दोनों बढ़ जाएंगे 50-50 रुपे से, जैसी मैंने दोनों को 50-50 रुपे से बढ़ाया, तो मेरा GP ratio बढ़ गया, तो अगर ICI बोले, GP ratio कम होगा, तो बोला ना रे बाबा ना, हम शुभम सर से पढ़ के आए हैं, हमको पता है, यहाँ पे GP ratio increase होना, चाहिए, फिर हमने बोला, reasonable test, अच्छा, reasonable test में, क्या prior period से compare करते हैं, नहीं सर, unlike trend analysis, trend analysis की तरह नहीं है, unlike trend analysis, यहाँ हमारा focus रहता है, non financial data पे, बोलो मिरसा, यहाँ हमारा past period data पे नहीं, यहाँ हमारा non financial data पे focus रहता है, यानि यह कहता है, इसमें हमने सारे incomes और expenses की बात की थी, अगर ध्यान रहे तो, तो यह इसमें और इसके example डिसकस कर लो, पहले खडचे, फिर income, पहला खडचा क्या था, interest expense to interest bearing obligation, फिर आते सर, खडचे किसके production वाले, raw material, work in progress, और कुछ गया wastage में, come on, raw material, work in progress, कुछ गया wastage में, तो raw material to production, work in progress to production, कुछ गया wastage में, wastage to production, तो सब में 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 को लगता है, मोटा माटी production यूज हो जाता है, work in progress के साथ, issue of material यूज हो जाता है, ठीक है सर, sales को किससे compare करना है, मैंने का sales को आपने compare करना है, commission on sales को, with the quantity sold, तो commission or sales discount को, with the quantity sold, और अगर आपकी income आती है, rental revenue से, तो जितना occupancy rate था, उसको आप rental revenue से compare कर सकते हो, फिर आता है structural modeling, तो स्ट्रुक्चरल, तो बोला नहीं जा रहा, structural modeling में क्या होता है, पिछले साल का सारा data उठाया, एक statistical tool के अंदर डाल दिया, जैसी tool के अंदर डाला, मैंने button दवाया, जैसी button दवाया, मेरे पास इस साल का data आ गया, तो इसको कहते है, predictable tool, यह कहिना कहीं, statistical predictable tool है, जिसमें आप past year का, जो भी information है, financial, non financial, दोनों साथ ही चलती है, उसको डालोगे, और current year का data निकालोगे, और बोलोगे वाउ, मुझे पता चल गया, यह आपको कहीं, यह आपको कहीं न कहीं समझना है, structural modeling, बच्चा कहे रहा, ramp walk वाली, नहीं, ramp walk वाली modeling नहीं है, it is a modeling tool, जिसको आप बोलतो, structural model, जिसमें आप data डालते हो, financial, non financial, prior period का, और आपके पास current period का data, आज आता है, come on everyone, are these four points clear to all of you, yes sir, यहां हमारा, पूरा का पूरा revision, of analytical procedure, gets completed, you got the point or not, yes sir, यहां हमारी सारे topics, complete होते हैं, अब बस मेरी आपके से, एक ही request है sir, क्या, इस बात को हमेशा, सिंदगी में याद रखना, sir, क्या, कभी भी, इतने सारे syllables को देखके, न डर मत जाया करो, कि sir, कैसे होगा, आपको सब कुछ, आज थोड़ी करना है, सब कुछ, अभी थोड़ी करना है, एक add आती थी न, बच्पन में, small मिलाते जाओ, large बनाते जाओ, तो एक बात बस ध्यान रखना, little progress, each day, रोज थोड़ी थोड़ी progress, अगर हम करते रहेंगे, रोज थोड़ी थोड़ी महनत करते रहेंगे, तो पक्का हम एक दिन, big results अचीव कर सकते हैं, so this is small thing, that you need to understand, छोटी छोटी, प्यारी प्यारी महनत बस आपने रोज करते चलनी है, and definitely एक दिन आपको काफी अच्छे results मिलेंगे,